हेलो नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका SLV Civil Services पर। मैं अंकेश पांडे। साथियों, SLV Civil Services टीम की तरफ से आप सभी साथियों को नौ वर्ष की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। शुरुआत अगर दिन की किसी अच्छी खबर से हो, शुरुआत अगर दिन की किसी अच्छे न्यूज से हो, किसी अच्छी चीज से हो तो पूरा दिन बन जाता है। अगर शुरुआत वर्ष का किसी अच्छे न्यूज से हो, किसी अच्छे notification से हो, किसी अच्छे vacancy से हो तो पूरा साल बन जाता है उन सभी अभ्यर्थियों के लिए जो वास्तव में यूपीपीसीएस की तैयारी कर रहे हैं। साथियों, आपको जानकर के खुशी होगी, आज कैलेंडर वर्ष का पहला दिन है और इसी दिन पर आज एक notification जारी किया गया Uttar Pradesh public service commission के द्वारा करवाए जाने वाली सबसे बड़ी परीक्षा यूपीपीसीएस। यूपीपीसीएस का notification जारी कर दिया गया है। इसके बारे में शाम तक, अभी जब मैं क्लास रिकॉर्ड कर रहा हूं तो टाइम हो रहा है एक बज के ग्यारह मिनट, आप शाम तक देखेंगे तो इस notification से संबंधित सारी चीजें वेबसाइट पर होंगी। तो अभी मैं आपको सभी साथियों को एक विश, जो एक जो हमारी टीम की तरफ से इंफॉर्मेशन की तरह मैं आपको देने आया हूं, क्या कि यूपीपीसीएस की notification आ चुकी है। आप हैप्पी न्यू ईयर मनाते हुए इस बात को भी ध्यान दें कि इस ईयर में हम अपनी सफलता को सुनिश्चित कर लेंगे। साथियों, मैं आपको notification के बारे में बता दूं कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा एक एक दो हजार चौबीस को एक छोटा सा notification जारी किया जाता है। किसके बारे में? यूपीपीसीएस के बारे में। इसमें क्या बताया गया है, इस परीक्षा के विस्तृत विज्ञापन दिनांक एक एक दो हजार चौबीस से आयोग की वेबसाइट पर डाल दिया जाएगा। मतलब अभी जब मैं क्लास रिकॉर्ड कर रहा हूं इसके बाद ये किसी भी टाइम डाल दिया जा सकता है। इसके बारे में डिटेल जो होगा, होगा वो हम आगे एक इसका भी इवेंट कर लेंगे। साथियों, तो इसका notification आ जाएगा, उसके बारे में जो जो चीजें होंगी कि इसका शुल्क कितना होगा, आयु अर्हता क्या होगी, शैक्षिक योग्यता क्या होगी, सभी चीजों के बारे में डिटेल रहेगा। पहला पॉइंट ये कह रहा है, ठीक है। उसमें यह भी बताया जाएगा कि पाठ्यक्रम क्या है, मुख्य परीक्षा की प्रकृति क्या है, इन सभी चीजों को। बाय the way अभी कोई विशेष चेंज नहीं हुआ है, जो पिछले वर्ष में चीजें थी उसी तरीके की प्रक्रिया इस बार भी रहेगी। नंबर ऑफ वैकेंसीज बहुत बड़ा मैटर कर रही है। इस बार नंबर ऑफ वैकेंसीज की बात करें तो यहां पर आप देख सकते हैं कि रिक्तियों का विवरण वर्तमान में सम्मिलित राज्य प्रवर अधीनस्थ एवं प्रवर अधीनस्थ सेवा परीक्षा हेतु रिक्तियों की संख्या लगभग 220 है। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट, आप सभी साथी ध्यान दीजिएगा, 220 रिक्तियां हैं, 220 खाली जगह है यूपीपीसीएस में। मेरे प्यारे साथियों, ये संख्या बढ़ भी सकती है, घट भी सकती है। ये कब तक हो सकता है? जब तक आप प्राइम प्रीलिमिनरी एग्जाम का पेपर नहीं दे लेते हैं। यानी इसमें वैकेंसी में वृद्धि भी हो सकती है, समय जरूरत जैसे लोग रिटायर होते हैं उस तरीके की, जैसे भी वैकेंसीज की नीड होती है उस तरीके से इसमें वैकेंसीज ऐड होती जाती हैं। तो मेरे प्यारे साथियों 220 वैकेंसी अगर देखा जाए तो कम नहीं है। जो सीरियस स्टूडेंट है वो इस पर भी फाइट करते हैं और बहुत अच्छे से एसडीएम बनकर जाते हैं। यहां पर साथियों कितने Post किन चीजों के हैं इनको हम अगले notification में बता देंगे। फिलहाल 220 Post है, किसके अनुसार? उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के जो विज्ञापन के द्वारा शैक्षिक अर्हता क्या होगी इसके बारे में उसमें डिटेल दिया जाएगा। By the way normal graduation होता है, ये सभी जानते हैं यूपीपीसीएस की तैयारी करने वाले। आयु सीमा की बात कर लें तो 1 जुलाई 2024 को उसकी उम्र 21 वर्ष की हो जानी चाहिए और ग्रेजुएशन होना चाहिए, ठीक है, 21 वर्ष होनी चाहिए। 40 वर्ष से अधिक आयु का नहीं होना चाहिए, अर्थात उनका जन्म 2 जुलाई दो हजार चौरासी, उन्नीस सौ चौरासी से पहले का नहीं होना चाहिए, यानी वृद्ध व्यक्ति नहीं एसडीएम बनना चाहिए, इनका कहने का मतलब। 1 जुलाई 2003 के बाद नहीं होना चाहिए, मतलब जन्म किसके बीच में होना चाहिए, 2 जुलाई उन्नीस सौ चौरासी से 1 जुलाई 2003 के बीच में ही जन्म होना चाहिए। इसी प्रकार जो भी दिव्यांगजन हेतु अधिकतम आयु 55 वर्ष की है, अधिक इससे अधिक नहीं हो जाएगी। 2 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर के पूर्व नहीं होना चाहिए। जो डिसेबल व्यक्ति हैं, मतलब जो भी दिव्यांग व्यक्ति हैं, उनकी उम्र को 55 वर्ष तक तय किया गया है। इसके बारे में भी विज्ञापन में प्रॉपर दिया जाएगा। ऑनलाइन आवेदन प्रारंभ करने की तिथि वो एक एक दो हजार चौबीस, यानी आज से ही ये स्टार्ट हो जाएगा। ऑनलाइन माध्यम से परीक्षा शुल्क बैंक में जमा करने की अंतिम तिथि उनतीस एक दो, उनतीस एक दो हजार चौबीस है, ठीक है। ऑनलाइन सबमिट आवेदन में सुधार संशोधन की अंतिम तिथि नौ दो दो हजार चौबीस है। तो एक छोटा सा इंफॉर्मेशन जो बहुत जरूरी था आप सभी साथियों के लिए जो यूपीपीसीएस की स्पेशली तैयारी करते हैं, वो इस बात को ध्यान दें कि पेपर आ चुका है हमारे इंस्टीट्यूट के द्वारा। बहुत ही जल्द यूट्यूब पर कुछ आप सभी को इस तरीके का बैच अनाउंस किया जाएगा जो आप सभी के लिए सरप्राइजिंग रहेगा। पूरे यूट्यूब पर यह पहली बार होगा कि बेहतरीन कंटेंट के साथ क्लासेस फ्री ऑफ कॉस्ट, इसके बारे में वीर सर आपको कनेक्ट करेंगे। मेरे प्यारे साथियों, यही एक छोटा सा इंफॉर्मेशन था। फिर से wish you a very very happy new year my dear friends. हंसते रहिए, खिलखिलाते रहिए, लेकिन साथ साथ मेहनत करके अपनी सफलता को इसी वर्ष सुनिश्चित करके जाइएगा। जय हिंद साथियों।